बिलासपूर शहर में नियमों को ताक पर रखकर बिना पर्मिट चल रहे हिमाचल पत परिवहन निगम की बसों के कारण ठप हुए व्यवसाय से गुसाए दि बिलासपूर आटो रिक्षा यूनियन ने अब आरपार की लड़ाई लड़ने का एलान किया है। बिलासपूर शहर में आटो रिक्षा यूनियन ने अब बिना पर्मिट के चल रहे हिमाचल पत परिवहन निगम की बसों को रोकने की तैयारे शुरू करती है। बिना पर्मिट के आठ बसों को चलाया जा रहा है। इन बसों के रूट कहीं और के हैं जबकि इन्हें वाया अस्पताल चलाया जा रहा है। उन्हें कहा कि इसी प्रकार इटेक्सी को लक्षमी नरायन मंदिर से चलाने की प्रमिशन मिली है लेकिन इसे बस सदे से चलाया जा रहा है। यूनियन का कहना है कि इन बसों के कारण 200 आटो रिक्षा संचालकों का कारोबार पूरी तरह से प्रभावित हो गया है। भी नहीं दे पा रहे हैं। यूनियन का कहना है कि एक तरफ तो सरकार स्वरोजगार की बात करती है तो वहीं दूसरी तरफ नियमों को ताक पर रहकर बसे चलाकर आटो रिक्षा संचालकों के कारोबार को छीनने का प्रयास किया रहा है। जिसे किसी भी सूरत में बरदाश्ट नहीं किया जाएगा। के लिए बिलासपूर से मुकेश गौतम की रिपोर्ट। झाल 1978 होगगा। झाल कि झाल